इंडेप चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो हाई बीपी और हार्ट पेशेंट के लिए है, स्पेशली वो जो amlodipine ले रहे हैं। वैसे amlodipine पर हम पहले ही बात कर चुके हैं, इसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं जो एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा। फिर भी मैं आपको amlodipine का एक क्विक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ। देखिए, amlodipine बीपी को कम करने वाली दवा है, यानी कि बढ़े हुए बीपी को कम करने वाली दवा। ये कार्डियक कॉम्प्लिकेशंस जैसे कि स्ट्रोक और heart attack का खतरा कम करती है और इसे angina के दर्द में भी दिया जाता है। साथ ही किडनी से संबंधित समस्याओं में इसे दूसरी दवाओं के कॉम्बिनेशन में दिया जाता है। यह एक calcium channelblocker है और हमारी स्मूथ मसल्स जैसे कि दिल की मांसपेशियों को रिलैक्स करती है। साथ ही ये वैसोडाइलेशन यानी कि नसों को भी फैलाती है, जिससे कि शरीर में रक्त का प्रवाह अच्छी तरह होता है। लेकिन आप एक बात याद रखें कि ये दवा केवल doctor के प्रिस्क्रिप्शन पर ही ली जाती है। अब जो जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूँ वो बहुत ही ज़रूरी है। देखिए, जब हम क्रोनिक डिसीज़ की दवाएं खाते हैं, चाहे वो डायबिटीज़ हो, अर्थराइटिस हो, दिल की बीमारी हो या कोई और, जब हम क्रोनिक डिसीज़ की दवाएं खाते हैं तो कई चीज़ों का परहेज करना पड़ता है, स्पेशली खाने पीने का, क्योंकि नॉर्मल फूड में कई ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं जो दवाओं के साथ इंटरेक्शन कर सकती हैं और उनकी प्रभावशीलता को भी बदल देती हैं। अब क्योंकि amlodipine दिल के रोगों के लिए पूरे भारत में बहुत अधिक उपयोग की जाती है, इसलिए इसके साथ भी कुछ परहेज रखना ही पड़ते हैं। जैसे इस दवा को लेने वाले ना तो अंगूर खाएं और ना ही अंगूर का जूस पिएं, क्योंकि इससे एडिमा हो सकता है। आपके टखनों, घुटनों या शरीर के दूसरे हिस्सों में पानी भी भर सकता है। इसके अलावा बीपी खतरनाक स्तर तक कम हो सकता है, यानी कि हाइपोटेंशन। दूसरा, अल्कोहल। I think मुझे यह बताने की ज़रूरत नहीं है कि जो भी हाई बीपी या heart disease की दवाएं ले रहे हैं उनके लिए अल्कोहल कितना खतरनाक हो सकता है, इसलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा, आयुर्वेदिक दवाएं, स्पेशली हर्बल दवाएं, क्योंकि हर्बल दवाओं में कई ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जो amlodipine के साथ सीधे रिएक्शन कर सकते हैं, जैसे कि जिनसिंग या ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट, इसलिए आप इनका भी ध्यान रखें। और यदि आप कोई मल्टीविटामिन ले रहे हैं जो कि ज़्यादातर मरीजों को दी जाती है, तो पहले ये देख लें कि कहीं इसमें जिनसिंग या ग्रेपसीड एक्सट्रैक्ट तो नहीं है। इसके बाद स्टेरॉइड, खासकर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। वैसे तो दिल की बीमारियों में स्टेरॉइड्स का यूज़ बहुत ही कम या ना के बराबर किया जाता है, फिर भी आप ध्यान रखें कि amlodipine के साथ ग्लूकोकॉर्टिकॉइड मिक्स ना हो पाए। इसके बाद स्टैटिन। डायबिटीज़ के पेशेंट स्टैटिन को अच्छी तरह जानते हैं। यह ब्लड कोलेस्ट्रॉल और शुगर लेवल को कम करती है और ये भी amlodipine के साथ रिएक्शन कर सकती है। और लास्ट है सिल्डेनाफिल या वायग्रा या फिर इस कैटेगरी की कोई और स्टिमुलेंट दवा, इससे भी आपका बीपी खतरनाक ढंग से कम हो सकता है। तो दोस्तों, ये जानकारी केवल amlodipine के लिए नहीं थी, बल्कि हर उस दवा के लिए थी जिसे heart disease में बीपी को मेंटेन करने के लिए दिया जाता है, मेनली calcium channel blockers. और यदि आप ऐसी दवाओं का सेवन करते हैं तो इस वीडियो में दी गई जानकारी को भी ध्यान में रखें। और यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। And thanks for watching this video.